है how would you account for the following increasing order of oxidizing power ठीक है? तो इसके अंदर हमें क्या दे रखा है कि ये बताओ कि सबसे ज़्यादा oxidising M N O four minus क्यों है? तो इन्होंने सिंपल आंसर ये लिखा है कि बिकॉज़ इसके अंदर हम ये देखते हैं कि नीचे वाला जिसमें ये स्टेबल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होता है जो खुद रिड्यूस हो, जो खुद क्या हो? रिड्यूस तो इस केस में अगर मैं वेनेडियम क्रोमियम और मैंगनीज इनकी क्या निकालूं? ऑक्सीडेशन नंबर जैसे फॉर एग्जांपल इसका लेने का तो इसका oxidation number x plus four is equal to plus one तो कितना आया? प्लस फाइव वेनेडियम यहाँ पे प्लस फाइव में क्रोमियम यहाँ पे किसमें है? प्लस सिक्स में और मैंगनीज किसमें है? प्लस सेवन में। अब वो कह रहे हैं ये तो अपने अपने ऑक्सीडेशन नंबर है वेनेडियम प्लस फाइव में क्रोमियम प्लस सिक्स में मैंगनीज प्लस सेवन में है। पर ये किसमें रिड्यूस होके जाते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है कि इनकी ऑक्सीडाइजिंग नेचर कितना अच्छा होगा। दैट मीन्स वेनेडियम अपना जाएगा प्लस थ्री में यूजुअली ये गिवन नहीं है तुम्हें आंसर इतना कोई डिटेल में पूछेगा नहीं कि कौन किसमें जा रहा है, क्योंकि वो अलग अलग मीडियम में अलग अलग जगह पे जा सकते हैं। तो इस केस में बस तुम्हें ये बोला जा रहा है कि अगर हमसे ये सिंपल सी बात ये कह रहे हैं कि अगर ऑक्सीडाइजिंग नेचर की बात करा जाए तो तुम्हें एक कंसेप्ट ये समझना है कि वो खुद ऑक्सीडाइजिंग नेचर कब दिखाएगा, जब वो खुद क्या होगा रिड्यूस तो अपनी जितनी भी ऑक्सीडेशन स्टेट में है, वो चाहे प्लस फाइव में प्लस सिक्स में प्लस सेवन में अपना क्या करेगा रिड्यूस करेगा। जैसे for example chromium plus three में चला जाता है, ठीक है, और एम एन प्लस टू में चला जाता है। तो कह रहे हैं एम एन टू प्लस ज़्यादा स्टेबल होगा सी आर थ्री प्लस से और बी थ्री प्लस से। तो इस वजह से, क्योंकि ये ये सबसे ज़्यादा स्टेबल है, इसलिए ये सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग है। जो जितनी जल्दी क्या होगा आ, जितनी जल्दी स्टेबिलिटी की तरफ़ जाएगा उतनी फास्ट हो जाएगी रिएक्शन। तो सबसे फास्ट इनमें से कौन है? M N O four minus. अब तुम इसमें ये ज़्यादा दिमाग लगा के ये सोचोगे कि ये क्यों है, ये क्यों नहीं है और ये क्यों नहीं है, तो इनकी कॉन्फ़िगरेशन पे जाओगे, फिर टी टू जी उनको कंपेयर करोगे कि ये ये डी फाइव में है और ये डी आई थिंक थ्री में है, तो वो सब कहानी अगर तुम करना चाहो तो कर सकते हो, पर बुक ने ऐसा कुछ नहीं किया एग्जाम्पल में। बाकी तुम ये क्वेश्चन समझ आया, डिटेल में जाने की अभी ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी हमारे पास टाइम कम आ गया है, ठीक है ना। तो तुम्हें जैसा गिवन है आंसर वो समझ आया कि कैसे हमने ऑक्सीडाइजिंग नेचर को एक्सप्लेन किया। हमने बोला सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग वो होगा जिसकी लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट सबसे ज़्यादा स्टेबल है। तो हम ये कह रहे हैं एम एन टू प्लस सबसे ज़्यादा स्टेबल है due to D five configuration. D five हमें पता है हाफ फील्ड स्टेबिलिटी होती है, ये उस तरीके से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं अगर करना भी चाहे तो। क्लियर है ये वाली बात?
जिसके अंदर जा रहा है
जिसके अंदर ज़्यादा, हाँ हाँ जिसमें जा रहे हैं उसकी स्टेबिलिटी देखी जाएगी, है ना।
वो बताना ज़रूरी नहीं होगा
बताओ ना, वो तो मैं कह रहा हूँ तुम बताओ, एम एन टू प्लस में जा रहा है, टू प्लस का कॉन्फ़िगरेशन करो कि डी फाइव है, डी फाइव मोस्ट स्टेबल है। आंसर तो तुम्हें यही दे रखा है ना, क्या समझाना है, बाकी तो तुम समझा ही लोगे। तुम्हें क्या समझाना है कि एम एन का टू प्लस सबसे ज़्यादा स्टेबल क्यों है और उसका रीजन है डी फाइव, बाकी सारे डी फाइव में नहीं है। क्लियर है ये पॉइंट? ठीक है,
तो आपने भी कहा कि हमें ज़रूरी नहीं कि किसमें जा रहे हैं।
मैंने बोला कि अगर क्वेश्चन को क्वेश्चन के हिसाब से करोगे, अगर वो वन मार्क में है तो तुम बस इतना ही लिख दोगे, टू मार्क में होगा तो ऑब्वियसली तुम थोड़ा सा और एक्सप्लेन करोगे। पर तुम ये तो जानते ही हो ना डी इसको क्या आंसर देना है, इसको आंसर क्या देना है कि एम एन टू प्लस ज़्यादा स्टेबल है, और क्यों स्टेबल है वो भी हमें पता है डी फाइव की एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी वाला। समझ आया ये वाला पॉइंट? नेक्स्ट पे चल सकते हैं। वो कह रहे हैं how would you account for, ये तो हमने कर लिया था आयनाइजेशन एंथैल्पीज वाला। अच्छा अच्छा यहाँ पे एक और चीज ई नॉट की कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इरेगुलरिटीज भी हम कर चुके हैं। एम एन की सबसे लो आती थी, याद है? फिर उसके बाद एक्सेप्शन निकल का भी थोड़ा सा लो था, और ये लास्ट क्लास में ही हमने इसको कंप्लीट किया था, ये वाला टॉपिक ई नॉट पे ही खत्म किया था, ठीक है। और ये किस वजह से होता है? सब्लिमेशन एंथैल्पी क्या आ रही है? सब्लिमेशन का मतलब क्या है? एटमाइजेशन। तो इसमें कोई खास डिफरेंस नहीं है। अब ये रीजनिंग वाले पार्ट में एक और क्वेश्चन कह रहा है, ई नॉट वैल्यू इसकी थ्री प्लस टू प्लस की पॉजिटिव है। पॉजिटिव माने इसमें हमें क्या एक्सप्लेन करना है कि आयनाइजेशन का सम, आयनाइजेशन थ्री का सम ज्यादा है देन हाइड्रेशन, आयनाइजेशन या एटमाइजेशन। तो क्या हम एम एन थ्री प्लस में ये एक्सप्लेन कर सकते हैं? M N three plus is in configuration of D four. तो तुम मुझे बताओ डी फोर में आने में आयनाइजेशन एंथैल्पी हाई होगी या लो? हाई, क्योंकि डी फाइव से डी फोर आना बहुत ही मुश्किल था। जिसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी हाई होगी तो वो हम बोल सकते हैं उसकी ई नॉट भी क्या होगी? पॉजिटिव। ये वाली बात याद है, लास्ट क्लास में इसी पे एंड किया था हमने, ठीक है। और इन दोनों की लो है क्योंकि एफ ई थ्री प्लस में डी फाइव में होता है तो इसकी आयनाइजेशन लो होगी, तो इसकी ई नॉट वैल्यू क्या होगी? लो। और C R three plus two plus C R three plus हो जाएगा डी थ्री प्लस किसमें होगा? डी फोर में होगा, डी फोर में होगा। D four may be T two G या ई जी के केस में वो स्टेबलाइज होता होगा। और यहाँ पे हमें यहाँ पे लिखा है कि एम एन की हाई है, इसीलिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। क्लियर है ये पॉइंट? नेक्स्ट, अच्छा हाँ, पर वो भी केसेस होते हैं, कुछ किसी एलिमेंट में कोई और स्टेबल ज़्यादा हो सकता है, वो केसेस होते हैं, इसका कोई एज सच नहीं है, कैलकुलेशन से पता चलेगा, पता चलेगा तो। तो कभी डी फाइव भी स्टेबल होता है, कभी डी थ्री भी, तो इसीलिए इनऑर्गेनिक तुम्हें बार बार डिस्टर्ब करेगी, क्योंकि किसी केस में वो डी थ्री भी स्टेबल हो जाएगा टी टू जी की वजह से, तो वो डी फाइव को छोड़ के उसमें आ जाएगा। जैसे अभी यहाँ पे देखो क्रोमियम टू प्लस, वे वाला क्वेश्चन देखो, which is stronger reducing, C R two plus या F E two plus and Y, ठीक है। टू प्लस रिड्यूसिंग माने इसको खुद ऑक्सीडाइज होना है या रिड्यूस होना है? खुद ऑक्सीडाइज होना है। तो हमें देखना है कि किसकी प्लस थ्री ज्यादा स्टेबल है, ठीक है, ये देखना है। तो वैसे तो प्लस थ्री इसकी स्टेबल होती है डी फाइव की वजह से, रिमेंबर। और ये सी आर टू प्लस हमारा किसमें रहेगा, सी आर थ्री प्लस किसमें जाएगा? खुद reduce oxidise. C R three plus की क्या ऑक्सीडेशन वो है कॉन्फ़िगरेशन?
आर्गन
Four s two three four s zero three d four ये वाली बात है है ना? इस केस में एक एक्सेप्शन थी, तुम्हें याद होगा ये क्वेश्चन जब मैंने पहले भी कराया था तब थ्री डी थ्री होगा। कैसे? C R four s one three d five होता था। हाँ तो यहाँ पे क्या हो गया? Four s zero three d four फिर four s three d three हो गया। Three d three is in T two G half filled T two G d block में जो हमारा स्प्लिटिंग ऑफ़ डी ऑर्बिटल होता है कोऑर्डिनेशन में, आज हमारा टारगेट है वो करने की, पर मुझे लग रहा है आज तो नेमिंग तक ही पहुँच पाएँगे। जरा देखते हैं। तो ये जो स्प्लिट हो जाती है, याद है C F T crystal field splitting इसमें ये टी टू जी बनता है। कभी कभी डी थ्री केस स्टेबलाइज तब होते हैं जब टी टी टू जी में हाफ़ फील्ड ऑर्डर हो। क्या हो? हाफ़ फील्ड तो हाफ़ फील्ड वाले केस में हम ये कह सकते हैं कि T two G half filled भी एक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है। अब हमें ये याद रखना पड़ेगा कि सी आर टू प्लस ज़्यादा रिड्यूसिंग है क्योंकि ये डी फाइव में जा रहा है और ये किसमें जा रहा है? T two G half filled तो दोनों ही अच्छे स्टेबिलिटी के रीजंस है। T two G half filled भी स्टेबिलिटी लाता है और डी फाइव भी स्टेबिलिटी लाता है। तो अब हमें ई नॉट वैल्यू देखकर हमें फाइनली पता लगाना है कि कौन ज़्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। तो रिड्यूसिंग एजेंट की क्या वैल्यू ई नॉट वैल्यू क्या होती है? लो या हाई लो इलेक्ट्रोकेम में पढ़ा था, जितना पॉजिटिव होता है ई नॉट वो अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। जितना ई not lower होता है, उसका रिड्यूसिंग एजेंट अच्छा होता है। याद आ रहा है? और हमसे पूछा था रिड्यूसिंग कौन अच्छा है? रिमेंबर तो और ऑप्शन क्या है हमारे पास? क्रोमियम और आयरन तो क्रोमियम और आयरन में हम ई नॉट वैल्यू देखते हैं। क्रोमियम की है आयरन की है plus zero point seven seven और क्रोमियम की कितनी है? Minus zero point four one. ये थ्री और टू का देख रहा हूँ मैं, ठीक है? तो ये है माइनस पॉइंट फोर वन और ये है ज़ीरो पॉइंट सेवन सेवन। तो इस केस में what do you say T two G ज़्यादा स्टेबल हो गया या D five T two G जिसका टी टू जी ज़्यादा स्टेबल हुआ तो जल्दी उसमें आना चाह रहा था, इसीलिए वो क्या है? रिड्यूसिंग तो यहाँ पे अब वही बात आ गई जो अभी अविष्का ने पूछी थी। अभी अगर हम पीछे वाले क्वेश्चन में देखें तो एम एन टू प्लस ज़्यादा स्टेबल क्यों था? क्योंकि वो अभी हमने क्वेश्चन किया था, उसमें हमने क्या बोला था, कौन सा ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग है? डी फाइव वाला रिमेंबर तो उसमें हमने बोला डी फाइव ज़्यादा स्टेबल है और यहाँ पे हम बोल रहे हैं टी टू जी ज़्यादा स्टेबल है। तो इस केस में तुम्हें ये केसेस बहुत ही डिटेल में है, पर इतना डरने की ज़रूरत नहीं है, मोस्टली ये नहीं आता। और क्वेश्चन अगर आता भी है तो क्वेश्चन में ही आंसर लिखा होता है कि जैसे अभी कि why this is copper is E naught is positive, why this has lower E naught, why this has higher E naught. तो तुम्हें पता है कि तुम्हें एक्सप्लेन क्या करना है, वो क्वेश्चन में ही लिखा है, उसकी समरी तो याद करके जानी है। तो समझ में आ रही है ये वाली बात? क्वेश्चन ऐसे ज़्यादा आएँगे एज कंपेयर टू ऐसे वाले जेई में आएँगे कि कौन सा रिड्यूसिंग अच्छा है कौन सा, उसमें जैसे हमें या, याद करना पड़ेगा इसमें डी फाइव स्टेबल है, उसमें टी टू जी ज़्यादा स्टेबल है, तो वो वाले केसेस वहाँ पे आते हैं। तो तुम्हें बुक के एग्जाम्पल्स और वही जैसे गिवन है वैसे ही नोट करके आना है। आगे बढ़े, हाँ। नहीं नहीं, ई नॉट से तो फाइनल पता चलता है, हम रीजन तो हमेशा कॉन्फ़िगरेशन से ही देंगे, ठीक है। तो ये सब छोड़ दो अब। अब एक पार्ट ऑफ द चैप्टर जो सबसे डिफिकल्ट पार्ट था वो कंप्लीट हो गया। अच्छा, एक क्वेश्चन और रह गया बस लास्ट, कि ऑक्साइड्स और फ्लोराइड्स में से सबसे ज्यादा, आ, हाइयर ऑक्सीडेशन स्टेट में कौन ले जा सकता है? तो हमें वैसे लगता है फ्लोराइड, क्योंकि fluoride is most electronegative element. Fluoride कैसा है? मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, रिमेंबर। तो हमें ऐसा लगता है कि फ्लोराइड हाईएस्ट में ले जा सकता है, पर हमने ये देखा एम एन प्लस सेवन में सबसे हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर किसका है? एम एन का। तो एम एन प्लस सेवन में जाता है M N O four minus में, और एम एन फ्लोरीन के साथ जाता ही नहीं, ठीक है। तो फ्लोरीन के साथ सेवन नहीं बनाता निश्चय, तो ऑक्साइड के साथ वो प्लस सेवन में जा रहा है या फ्लोराइड के साथ? ऑक्साइड के साथ। तो अगर हमसे पूछा जाए कौन ज्यादा हाइयर ऑक्सीडेशन स्टेट में ले जा सकता है, answer will be oxide can take it. Why it can take it, उस पर ध्यान देते हैं। तो ऑक्साइड्स और फ्लोराइड्स का बस ये शॉर्ट पॉइंट्स लिख लोगे। फ्लोराइड की हाई लैटिस एंथैल्पी होती है, हाई लैटिस, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है। ऑक्साइड में उल्टा होता है, लो, ना ना ना, इसमें भी यही पॉइंट्स हैं, हाई लैटिस एंथैल्पी और हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव, ये दोनों चीजें किस पे अप्लाई हो रही है? ऑक्सीजन पे। पर यहाँ पर एक, एक लिमिटेशन है, oxide has the ability to form multiple bond, ability to form multiple bond, multiple bond बनाने की एबिलिटी किसके पास है? ऑक्सीजन के पास, तो वो फ्लोराइड के पास नहीं है। तो इसीलिए जीतता कौन है? Oxide. Oxide higher oxidation state पे ले जा पाता है क्योंकि वो डबल दोस्ती कर लेता है मेटल के साथ, और फ्लोराइड कैसी दोस्ती करता है? सिंगल। तो सिंगल दोस्ती अच्छी लगती है डबल दोस्ती? तो मेटल को हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के केस में क्या क्या अच्छा लगता है? डबल बॉन्ड्स। तो डबल बॉन्ड्स बनाने की वजह से ऑक्साइड जीत जाता है फ्लोराइड से in stabilizing higher oxidation state. This is all done, yes और नो? फ्लोराइड क्यों हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में स्टेबलाइज करता है? Due to high lattice enthalpy, high electronegativity, ठीक है दमनदीप। और ऑक्साइड क्यों करता है? High lattice enthalpy, high electronegativity, and third वो है ability to form multiple bonds. Oxygen double bond बना सकता है, फ्लोरीन डबल बॉन्ड नहीं बना सकता। क्लियर है ये वाली बात? ठीक है। तो पुराने क्वेश्चन सारे याद है, दिमाग में पूछ सकता हूँ। Which are not transition metals? Zinc, cadmium, mercury, multiple bonds. अच्छा, ऑल्सो, uh, मुझे बताओ कि, uh, why maxima of the melting point, boiling point lies in the middle?
Unpaired electron and metallic bonding, ये वाली बात थी। Why maximum oxidation state occur in metal? Again unpaired electron and metallic bonding यहाँ पे नहीं आता, फिजिकल प्रॉपर्टीज में आता है वो, ठीक है। ऑक्सीडेशन स्टेट में अनपेड इलेक्ट्रॉन ज्यादा है और easy to remove unpaired electron, ये वाली बात है, याद है। अच्छा, फिर हमने पढ़ा था जिंक और मैंगनीज एक जैसे हैं, उनकी फर्स्ट आयनाइजेशन हाई, सेकंड लो है, ठीक है। कॉपर और क्रोमियम ऐसे है, एक जैसे हैं, उनकी फर्स्ट लो और सेकंड वेरी हाई, ठीक है। हेलो हेलो, हाँ वो, वो हो नहीं रहा लाइव ना, क्योंकि शायद नेटवर्क की प्रॉब्लम है। मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मैं तुम्हें इससे वीडियो दे दूँ, ठीक है। ऑल राइट, यहाँ तक डन है। नेक्स्ट, अब तो आगे की कुछ बहुत सिंपल सिंपल टॉपिक्स हैं। ये अगर तुमसे पीछे वाला नहीं होता कोई बात नहीं, आगे वाला पार्ट कर लो, ठीक है। अगर तुमसे ये लगता है कि अरे ये वाला क्वेश्चन तो मैं याद ही नहीं रख पाऊँगा कि कॉपर की नॉट पॉजिटिव क्यों है, उसके रीजन क्या है, तो तुम पीछे वाला पार्ट कर लो। पीछे वाला पार्ट भी बहुत स्कोरिंग है और ईजी टॉपिक्स है। ईजी टॉपिक्स कैसे हैं देखो, डायामैग्नेटिक पैरामैग्नेटिक को हम तभी समझ लेंगे जब हम कोऑर्डिनेशन करेंगे। डायामैग्नेटिक पैरामैग्नेटिक को अभी समझने की जरूरत नहीं है, ये मैग्नेटिक मोमेंट भी अभी मैं करा दूँगा, उसी में ही आएगा ये सारा कोऑर्डिनेशन, कलर भी उसी में ही आएगा। तो चलो एक बार थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं, फिर अभी उसमें आसान हो जाएगा। देखो, जिसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसके पास क्या हो, अनपेड इलेक्ट्रॉन, तो वो पैरामैग्नेटिक होता है। वो क्या होता है? और पैरामैग्नेटिक हमारे, अम, वीकली अट्रैक्ट होते हैं बाय मैग्नेटिक फील्ड। जिन भी डी ऑर्बिटल के अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन रहेंगे वो क्या हो जाएँगे, paramagnetic, and they will be weakly attracted. अगर इलेक्ट्रॉन पेयर अप हो जाते हैं तो वो कंडीशन कहलाती है डायामैग्नेटिक, और they are weakly repelled. Diamagnetic are weakly repelled. ये वाली बात क्लियर है। अच्छा, ऑल्सो अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे तो n is unpaired electron, तो हम मैग्नेटिक मोमेंट निकाल भी सकते हैं। अनपेड इलेक्ट्रॉन का मैग्नेटिक मोमेंट कितना मैग्नेटिक बिहेवियर है उसको मेजर करने की एक प्रॉपर्टी है, दैट इज मैग्नेटिक मोमेंट। तो इसका फॉर्मूला है nu in N into N plus two, और इसकी यूनिट है B M, which is called Bohr magneton. ठीक है, ये लिख लिया पॉइंट्स, दिखाई दे रहा है? ठीक है, नेक्स्ट तो अब अगर मैं बोलूं कौन से ट्रांजिशन मेटल्स पैरामैग्नेटिक या डायमैग्नेटिक होंगे, तो वो होंगे थ्री डी जीरो वाले और थ्री डी टेन वाले, जिनका four S two three D zero है या four S zero three D zero है या four S two three D ten है, जिनके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक भी नहीं है, वो क्या होंगे? <clears throat> डायमैग्नेटिक। यस और नो? इनका मैग्नेटिक मोमेंट पॉजिटिव क्या होगा? जीरो। ठीक है, ये वाली बात याद रहेगी। तो कौन कौन से हमारे? Scandium three plus. Scandium three plus क्या होगा? <clears throat> पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक। क्यों? स्कैंडियम शक्ति विकर्मन किया था ना हमने, तो अगर हम एस सी की कॉन्फ़िगरेशन देखते तो आर्गन थ्री डी वन था, तीन इलेक्ट्रॉन निकल के इसकी कॉन्फ़िगरेशन सिर्फ आर्गन की रह गई, इसके कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो इट विल बी डायामैग्नेटिक। समझ आई बात? और ठीक है, इसी के साथ साथ कलर भी समझ लो। जिसका, जिसके पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, जिसके पास सारे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, सारे पेयर्ड है, तो वो कलरलेस होगा। वो क्या होगा? जिसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है एक्साइट कराने को, वो कलर भी एब्जॉर्ब नहीं करेगा। ठीक है, तो scandium three plus will be colourless, so will also be zinc. Zinc की कॉन्फ़िगरेशन क्या है? Argon four S two three D ten. तो यहाँ पे हमें एक चीज समझ आ रही है, जो डायामैग्नेटिक वाले हैं वो कलरलेस भी हैं, डायामैग्नेटिक वाले कलरलेस भी हैं क्योंकि they do not have unpaired electron. हाँ, क्योंकि उनके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है एक्साइट करने को। समझ आ गया? नेक्स्ट,
किसी के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और जबकि एक्साइटेड स्टेट में वो डायमैग्नेटिक बन जाए तो वो कलर से कलरलेस।
एक्साइटेड में डाया नहीं बन सकता, एक्साइटेड में हमेशा वो अनपेयर हो सकता, पेयर अप नहीं हो सकता। ठीक है, तो मिटा दूँ ये पॉइंट, ये समरीज लिख रहे हो ना तुम, इसी को याद करना है बस अब तुम्हें। देखो नेक्स्ट क्या बोला है, three D zero magnetic moment zero, Z N two plus magnetic moment zero, ये दोनों डायामैग्नेटिक, बाकी सबका मैग्नेटिक मोमेंट है। और वो कैसे पता चलेगा, इसको उस फॉर्मूले में पुट कर दो, N one two three four five. ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं फाइव तक, मैंगनीज में मैक्सिमम पैरामैग्नेटिज्म होगा और फिर वो डिक्रीज होता जाएगा due to pairing of electron. Clear है ये वाली बात? ठीक है, अगर वो कह रहे हैं किसी का मैग्नेट एटॉमिक नंबर ट्वेंटी फाइव है तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन करो, मैंगनीज होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फाइव आएँगे, पुट करो, आंसर आएगा, मैग्नेटिक मोमेंट निकल जाएगा, कोई डाउट तो नहीं? ठीक है, next, calculate spin only magnetic moment of atomic number twenty seven. वैसे ही करना है जैसे ये किया था, argon four S two three D seven, nu in N into N plus two का अंडर रूट अभी किया था। ठीक है, हाँ, स्पिन ओनली का मतलब मुझे, ठीक है, स्पिन ओनली कुछ नहीं, इसका नाम है स्पिन ओनली, मतलब वो स्पिन से ही देखा जा रहा है, रेवोल्यूशन से नहीं। दो चीजें होती हैं, electron also have a spin and also revolves around the atom nucleus. तो हम जो ये वाला नंबर है ये स्पिन से ही रिलेटेड है। आर्गन का एटीन, ठीक है, तो कलर्ड कंपाउंड्स भी मैंने बता दिया, कौन कलरलेस होने वाला है, जिनके अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो स्कैंडियम थ्री प्लस बोला था हमने और जेड एन टू प्लस बोला था। एक और एंट्री है इसमें टाइटेनियम फोर प्लस, उसके पास भी अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो होंगे, वो भी नोबल गैस में होगा।
सर वो भी डायमैग्नेटिक।
हाँ, वो भी डायमैग्नेटिक होगा। ठीक है, समझ में आई बात? तो हमें समझ आ गया कौन कौन से सिर्फ ऐसे हैं जिनका डायमैग्नेटिक है, और जो अनकलर, जो कलरलेस होंगे वो हैं स्कैंडियम, टाइटेनियम और जिंक, और वो भी अपनी अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट में। जो ऑक्सीडेशन स्टेट तो हम निकाल लेंगे नंबर से। नेक्स्ट, फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्सेस। अच्छा, ये शॉर्ट पॉइंट्स लिख लो बस, ये क्वेश्चन आ गए तो बोनस क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन आ जाए why they form complexes, why transition metal form complexes, तो इसके क्या रीजंस हैं? Why transition metals form complexes, इसका रीजन है smaller size of metal ion, first point, high ionic charges, second point, availability of d orbital, third point. तीन पॉइंट्स हैं कि why they form complexes, small size, high ionic charge and availability of d orbital. वो उसमें होता है कैटालिटिक। लिख लिए तीन पॉइंट्स। साइज स्मॉल होगा तो बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बनेंगे, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। चार्ज ज्यादा होगा तो ज्यादा कोवलेंट नेचर दिखाता है, और अगर डी ऑर्बिटल होगा तभी तो वो लोन पेयर रख पाएगा। कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता ही क्या है, लोन पेयर को रखना इन डी ऑर्बिटल। तो तीन रीजंस हैं कि ट्रांजिशन मेटल सबसे अच्छे कॉम्प्लेक्सेस क्यों बनाते हैं। क्लियर है ये तीन पॉइंट्स? आज ही याद कर लो, रात को रिवाइज कर लो, कल सुबह देख लो, फिर हो गया डन परमानेंट मेमोरी में। अभी रिवाइज किया, फिर कभी नहीं किया, पेपर से पहले देखा, गई मेमोरी। ठीक है, तो पॉइंट सिर्फ यही चीज़ है, रिकलेक्ट करना इज द गेम, कि तुम्हें एक बार तुमने कर लिया, घर जाके आ-, तीन चार घंटे बाद देखना है दोबारा, फिर अगले दिन देखना है बस। अगर तुमने कल वाला आज देखा होगा तो वो परमानेंट मेमोरी की तरफ चला गया होगा, पर जब तुम रिकलेक्ट नहीं करते, हर चीज़ नया नया ही करते जाते हो, तो वो, वो टेम्परेरी से ही गायब होता जाता है। ठीक है, चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट, कैटालिटिक एक्टिविटी, इसके भी कुछ पॉइंट्स हैं। Why they show catalytic activity, बहुत अच्छे अच्छे कैटलिस्ट होते हैं, आयरन, निकल, पैलेडियम, प्लैटिनम, हर रिएक्शन में हमने देखा है, कॉपर, ये सारे क्या होते हैं, कैटलिस्ट की तरह बिहेव करते हैं। तो इसका reason is this, uh, they provide solid surface for formation of bonds, solid surface. Second, transition metals have ability, they have ability to change their oxidation state.
Sir to show multiple
हाँ, to show multiple oxidation state ही है, पता नहीं मुझे यहाँ दिखती नहीं नंबर। एबिलिटी लिखा हुआ है ऊपर, ability to adopt multiple oxidation state, second point. और थर्ड, Third, ability to form complexes, complex बना के भी वो कैटलाइज करते हैं। तो तीन reasons why transition metals are good catalyst. They provide solid surface for bond formation, पूरा लिख लो चाहे, solid surface for formation of bonds, ठीक है। Second, they, um, ability to adopt multiple oxidation state, और third
To form complex.
ability to form complex, ठीक है। ये वाली बात क्लियर है? बढ़े आगे।
तो फ़र्स्ट वाले दोबारा बता दो।
हम्म,
सरफेस
कौन सा? सरफेस देने से क्या होता है देखो जरा, जब हम सरफेस देता है कोई मेटल तो होता क्या है, उस पर रिएक्टेंट आ जाता है, N2 आ गया, H2 आ गया, ये सरफेस पे बैठ गए, इनके बीच में क्या बन गया, बॉन्ड, और बॉन्ड बन के ये बना दिया NH3, क्या बना दिया। अगर N2 और H2 हवा में मिलते तो इतने आसानी से बॉन्ड नहीं बनता, पर उनको एक सरफेस मिल गया, एक प्लेटफॉर्म मिल गया, तो N2 H2 दोनों वहाँ पे इकट्ठे हुए, उनके बीच में बॉन्ड बना और वो जल्दी से प्रोडक्ट बन के निकल गए। तो what did metal do here, he provided surface for reaction. Clear है ये पॉइंट? अच्छा, अब क्वेश्चन यही आ जाए कि how ability to show multiple oxidation state helps in catalysis, तो तुम ये रिएक्शन लिखोगे, क्या लिखोगे, ये रिएक्शन लिख लो, how ability to show multiple oxidation states help in catalysis, तो तुम ये वाले दो पॉइंट्स, ये रिएक्शन, तुम बोलोगे ये एक रिएक्शन है, ये स्लो है, ठीक है, पर आयरन आने से ये फास्ट हो जाती है। कैसे?
क्वेश्चन
देखो आयोडाइड अगर परसल पर ऑक्सोडाइसल्फेट से मिलता, how ability to show multiple oxidation state catalyse the reaction, how ability to show multiple oxidation state catalyse the reaction. तो इसमें हम क्या बोलते हैं कि ये एक रिएक्शन है, ये स्लो है, ये क्या है, स्लो, पर आयरन आया और इसने फास्ट कर दिया। कैसे? आयरन Fe3+ से खुद Fe2+ में गया, आयोडाइड को आयोडीन बना दिया, ठीक है, और Fe2+ से वापस अपने Fe3+ में आया, इस समय पे इसको यहाँ ले आया, S28 को यहाँ ले आया, तो दोनों को अलग-अलग ले गया पर रिएक्शन को क्या कर दिया, फास्ट। अगर ये दोनों आप-, आपस में रिएक्ट करते तो बहुत स्लो होता। आयरन पहले 3 से 2 गया, फिर 2 से 3 गया, अपना वापस वैसे ही आ गया जैसे गया था, पर रिएक्शन को क्या कर गया, कैटलाइज। क्लियर है ये वाली बात? आ, ये रिएक्शन वैसे स्लो है, पर अगर आयरन डालते तो फास्ट हो जाती है। क्यों? क्योंकि आयरन आयोडाइड को आयोडीन अलग से ले जाता है और खुद 2 प्लस में आ जाता है 3 प्लस से, फिर वो 2 प्लस से 3 प्लस में आते वक्त इसको यहाँ ले आता है।
सर ये ज़रूरी है दोनों अलग अलग रिएक्शन बना के दिखानी डायरेक्ट एरो के ऊपर एफ़ ही नहीं लिख सकता।
हाँ नहीं नहीं नहीं, दोनों करके दिखानी है, तभी तो दिखा रहे हैं कि मल्टीपल ऑक्सीडेशन स्टेट थ्री और टू का डिफरेंस दिखाना है हमें, कि एक बार थ्री से टू गया, फिर टू से थ्री जा रहा है। ठीक है ये वाली बात। Next next is formation of interstitial compound. तो इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स क्या होते हैं जिसमें कुछ छोटे छोटे मेटल्स ट्रैप हो जाते हैं। तो अभी तक हमने तीन टॉपिक्स करे, दो टॉपिक्स किए, एक था रिकलेक्ट करो, फर्स्ट था ability to form complexes, small size, high charge, high metallic charge और अवेलेबिलिटी ऑफ डी ऑर्बिटल। दूसरा हमने किया ability to act as catalyst, provide solid surface, ability to show multiple oxidation state and ability to form complexes. तीन पॉइंट्स याद है ये वाले पॉइंट? अच्छा ठीक है। फॉर्मेशन ऑफ इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स, कुछ छोटे छोटे atom H C N are trapped inside the crystal lattice of metal. तो बस इतना याद लिख लो कि जब एच सी एन जैसे एलिमेंट्स, छोटे छोटे एलिमेंट्स मेटल के अंदर क्या हो जाते हैं, ट्रैप, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं कि इंटरस्टिशियल कंपाउंड बन गया। ठीक है, interstitial compound can be non stoichiometric. क्या हो सकता है? नॉन स्टोइकियोमेट्रिक माने ये हमारे नॉर्मल कंपाउंड जैसी रेशियो नहीं देते, जैसे एफ ई थ्री एच या F E H zero point five six, तो नॉन स्टोइकियोमेट्रिक के हो सकते हैं। स्टोइकियोमेट्री फॉलो नहीं करते, वैलेंसी फॉलो नहीं करती, two is to three, one is to three ऐसे वाला। जल्दी से दो पॉइंट लिखो इंटरस्टिशियल कंपाउंड। पहला पॉइंट था H C N are trapped inside, small atoms like H C N are trapped inside the lattice, और सेकेंडली ये नॉन स्टोइकियोमेट्रिक होते हैं। नोटेड? नॉन स्टोइकियोमेट्रिक एग्जाम्पल। अच्छा सुनो, ये सब तुम्हें इतना ध्यान देने की जरूरत ही नहीं है, बस एक बार अभी पढ़ो, इनको रटने की जरूरत नहीं है। Interstitial compounds high melting point और हायर देन मेटल में, इंटरस्टिशियल कंपाउंड में मेटल से भी ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट हो जाता है, याद रहेगा तुम्हें, इतनी कोई इंपॉर्टेंट चीज वो नहीं है। हार्ड होते हैं और कुछ इतने हार्ड होते हैं कि डायमंड को अप्रोच करते हैं, बोराइड्स के अप्रोच किस तक, हार्डेस्ट सब्सटेंस कौन सा है, डायमंड। तो ये मेटल के अंदर छोटे छोटे एटम फंसने से इतना हार्ड हो जाता है कि डायमंड तक स्ट्रांग हो जाता है। और क्या मेटल की अपनी कंडक्टिविटी लूज हो जाती है या रहती है?
मेटल अपना इलेक्ट्रॉन कंडक्ट करता रहता है तो metal retains its conductivity also react नहीं करते केमिकली इनर्ट ठीक है? बस ऐसे ही देख लिया चार पॉइंट्स आएँगे तो खुद ही लिख लेंगे, अब रटने की ज़रूरत नहीं है इसको। जो चीज़ें थी बस वो बता दी। अलॉय फॉर्मेशन अलॉय फॉर्मेशन एक मिक्सचर ऑफ़ मेटल होता है। एक्चुअल में ये होमोजेनस सॉलिड सोल्यूशन होता है। सोल्यूशन पढ़ा ना? सोल्यूशन क्या होता है? दो चीज़ों का मिक्सचर होमोजेनस मिक्सचर जिसपे पूरा चैप्टर है हमारा। बस वो वाला सोल्यूशन क्या होता है? सॉलिड इन लिक्विड या गैस इन लिक्विड या लिक्विड इन लिक्विड तीन पढ़े थे। ये सॉलिड इन सॉलिड है सोल्यूशन है। सॉलिड इन सॉलिड सोल्यूशन का एग्जांपल है हमारा अलॉयस तो अलॉय में एक मेटल दूसरे मेटल में डिस्पोज है जस्ट लाइक अ सोल्यूशन तो इसके अंदर बस ये वाला पॉइंट लिखो alloys are homogeneous solid solution ठीक है? और ये वही बनाते हैं जिनका रेशियो 15 परसेंट के अंदर अंदर होता है। ठीक है? मेटालिक रेडिया इनका एलॉय तभी बनेंगे जब इनका रेशियो कितने इन दो एटम्स के रेडियस का जो साइज़ है वो कितने के अंदर है? पंद्रह परसेंट के अंदर अंदर। दो पॉइंट्स बस। They are solid homogeneous solutions और secondly their radius should be within 15 percent of each other 15 percent के अंदर अंदर होना चाहिए माने 15 परसेंट से ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए। ठीक है? हाँ। ब्रास किसका अलॉय है? ब्रॉन्ज किसका अलॉय है? बस ये तीसरा पॉइंट छोटे छोटे तीन पॉइंट्स याद रहेंगे। ब्रास is copper zinc और ब्रॉन्ज is copper tin ठीक है डन है? अच्छा देखो इसको नाम ऐसे कर लो। दोनों में कॉपर तो याद रहेगा तुम्हें। जिसके नाम में जेड है, उसके काम में जेड नहीं है। ठीक है? तो याद रखोगे ब्रॉन्ज में जिंक नहीं है, उसमें दूसरा क्या है? ब्रास में जिंक है और ब्रॉन्ज में टिन है। याद रखेंगे? ठीक है। तो ब्रास एंड ब्रॉन्ज वाली बात है। जिसके नाम में जेड है, उसके काम में जेड नहीं है। ठीक है? तो दूसरा टिन के साथ है। याद रखेंगे? नेक्स्ट आगे बढ़ते हाँ। मतलब इन दोनों का रेडियस 15 परसेंट के अंदर अंदर होना चाहिए। 15 से 16 परसेंट का डिफरेंस हुआ तो वो अलॉय नहीं बनाएँगे। रेडियस रेडियस का। रेडियस का आपस में डिफरेंस 15 परसेंट का होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। ठीक है? Next steel is also an alloy steel किस किस का अलॉय है? क्रोमियम वेनेडियम टंगस्टन मॉलिबेडनम शक्ति वी कर वन में से वी और सी आर तो आता ही है। ठीक है? टंगस्टन मॉलिबेडनम और मैंगनीज तुम तीन बस वो याद रख लो। सी आर क्रोमियम मैंगनीज और वेनेडियम पास पास ही है। वी कर मन। स्टील में कौन कौन से वी कर और मन। ठीक है? तो बस अगर आ गया स्टील के अंदर कौन कौन से हो सकते हैं या कुछ भी आ जाए तो स्टील के तीन लिख लेने, वो छोड़ दो। टंगस्टन मॉलिबेडनम छोड़ दो। क्लियर है ये पॉइंट नेक्स्ट डिस्प्रपोर्शनेशन क्या होता है? जब एक ऑक्सीडेशन स्टेट ऑक्सीडाइज भी हो जाए और रिड्यूस भी हो जाए, ठीक है? तो ऑक्सीडाइज रिड्यूस दोनों हो जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं? डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन, ठीक है। यहाँ पे एक डिस्प्रपोर्शनेशन का एग्जांपल दिया, अगर टाइम बचे, वैसे करने की जरूरत नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि ये प्लस सिक्स से एक बार प्लस सेवन में चला गया, एक बार किसमें चला गया, प्लस टू में। इससे अच्छा एक डिस्प्रपोर्शनेशन का एग्जाम्पल भी दे सकते हैं। डिस्प्रपोर्शनेशन का एक अच्छा एग्जाम्पल ये है, कॉपर प्लस जो होता है पानी में क्या चला जाता है, कॉपर टू प्लस और कॉपर। तो this is a very simple disproportionation reaction, जिसमें प्लस वन एक बार प्लस टू में चला गया और एक बार किसमें चला गया, जीरो में। तो डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन बस लिख लो, reactions in which same species oxidized as well as reduced, same species oxidized as well as reduced. तो इसका एग्जांपल दे दोगे, in aqueous medium copper plus ion disproportionates into copper 2 plus and copper. ठीक है, this brings us to another question, important question कि cop-, why copper exists as copper 2 plus in aqueous solution. अच्छा ये लिखा तो है क्वेश्चन। हम्म, डिस्प्रपोर्शनेट होता है in which the same species oxidized as well as reduced,
क्या लिखा है? मतलब इसमें दो सी टू प्लस और सी
Cu plus और Cu2 plus,
सी यू और सी टू
हाँ Cu और C2।
ये
हम कह रहे हैं कॉपर प्लस वन में जैसे पानी में डाला जाता है, सॉल्ट में रह सकता है, सॉल्ट में कॉपर प्लस आयन रह सकता है, पर जैसे ही उसको पानी में डालते हैं copper plus copper two plus बन जाता है। क्या बन जाता है? तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंटेक्स्ट में भी ये देखो मिल रहा है। तो question is why copper exist as copper 2 plus in aqueous solution,
sir copper की जैसे वैलेंसी है four S
why copper exist as copper 2 plus in aqueous solution. हाँ,
कॉपर की वैलेंसी है four S one three d ten, तो अगर प्लस वन होगा तो तो four S zero three d ten वो तो एक्स्ट्रा मतलब स्टेबल हो ही गया,
हम्म, हम्म,
सी यू प्लस नहीं होगा।
तो वो अच्छा नॉट स्टेबल।
हाँ देखो वैसे तो कॉपर जो होता है, अगर कॉपर प्लस आयन में हो, जो कि उसकी स्टेबल स्टेट थी, क्या थी, argon four S one three d ten था, तो ये हो जाता है थ्री डी टेन। आर्गन, इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या थी, argon four S one three d ten. अच्छा इसकी क्या है, आर्गन थ्री डी नाइन। तो किसी भी एंगल से हमें ये नहीं लगता कि copper two plus three d nine में रहना चाहिए, क्योंकि ये, हाँ, ये फुल फील्ड है, फुल फील्ड वाले स्टेबल होते हैं, और अगर डी नाइन हो तो वो तो बहुत ही मुश्किल होता है उसको ले जाना, येस और नो। पर होता क्या है, यहाँ तक तो वो आ ही जाता है, यहाँ से आगे आने वाली एनर्जी है आयनाइजेशन एंथैल्पी 2 होती है। आयनाइजेशन एंथैल्पी 2 is less than hydration enthalpy इस केस में, यानी कि कॉपर टू प्लस बनने पे जो हाइड्रेशन की एनर्जी, याद है हाइड्रेशन नेगेटिव होती थी, बाकी दोनों क्या होती थी? पॉजिटिव। हाइड्रेशन रिलीज होती थी, तो हाइड्रोजन इतनी ज्यादा रिलीज होती है कि वो आयनाइजेशन दे देती है, ओनली इन दिस केस, इस वाले केस। तो अब क्वेश्चन ये वाला कह रहा है कि कॉपर टू प्लस क्यों एग्जिस्ट करता है? Because high hydration enthalpy provides for its second ionization enthalpy. तो high hydration enthalpy, enthalpy provides for its second ionization enthalpy, second ionization से। हाँ। और इसी का उल्टा क्वेश्चन था कि why copper has positive E naught value, copper की ई नॉट वैल्यू पॉजिटिव क्यों है? उसका आंसर था कि आयनाइजेशन इतनी ज्यादा होती है कि हाइड्रेशन उसे बैलेंस नहीं कर पाता। और यहाँ पे हम कह रहे हैं हाइड्रेशन इतनी ज्यादा है कि वो आयनाइजेशन को बैलेंस कर देता है। तो ये दोनों क्वेश्चन के आंसर उल्टे ही हो गए। हाँ हाँ, इसका रीजन यही है कि एटमाइजेशन भी होती है उस केस में और आयनाइजेशन वन और टू भी होती है, तो हाइड्रेशन उनसे कम रह जाती है, पर सेकेंड आयनाइजेशन से क्या होती है? ज्यादा। ये दोनों आंसर्स उल्टे हैं, पर इनका डिफरेंस है कि ये सेकेंड आयनाइजेशन से देखा जाता है। ठीक है, ये वाला पॉइंट लिख लिया सबने, उसमें तीन दोनों आयनाइजेशन और एटमाइजेशन भी थी, तो वो ज्यादा होती है। ठीक है, नेक्स्ट मिटा दें।
इसके अंदर वो नहीं होती।
जब वो हम एक्वस सोल्यूशन की बात करें तो ऑलरेडी कॉपर प्लस वन में था, अब सिर्फ प्लस टू में जाने की बात हो रही है। हाँ, एटमाइजेशन। अच्छा, अब आते हैं कंपाउंड्स पे। कंपाउंड्स पे बस तुम्हें रिएक्शन याद करनी है। लिखो potassium dichromate K two C R two O seven reaction, K two C R two O seven compound लिखो K two C R two O seven. सिर्फ जो लिखवा रहा हूँ बस उतना ही याद करना है और कुछ खास नहीं।
है क्या ये?
अब है compounds of D and F block कि दो ही कंपाउंड्स हैं हमारे कोर्स में, एक पोटेशियम डाइक्रोमेट और पोटेशियम परमैंगनेट। तो पोटेशियम डाइक्रोमेट की बात करते हैं पहले। तो पोटेशियम डाइक्रोमेट में तुम ये रिएक्शन लिखोगे, इसको बोलते हैं क्रोमाइट ओर। क्या बोलते हैं? क्रोमाइट ओर। क्रोमाइट ओर में सोडियम कार्बोनेट डाला जा रहा है। क्या डाला जा रहा है? सोडियम कार्बोनेट। और इसको फ्यूज किया जा रहा है यानी मेल्ट किया जा रहा है, तो इससे बन जाता है सोडियम डाइक्रोमेट। ये बन गया सोडियम क्रोमेट, सॉरी क्या बन गया? सोडियम। ये रिएक्शन को याद करना पड़ेगा तुम्हें, लिख लो, याद का बाद में देखेंगे। हाँ, हम्म।
फॉर्मेशन ऑफ सॉल्ट
ऐसे वैसे कभी डायरेक्ट फॉर्मेशन तो नहीं आई है, पर कंप्लीट द रिएक्शन में आ सकती है, और ऐसे आ सकती है, ऐसे भी आई हुई है या कंपाउंड ए, वो वाले जो ऑर्गेनिक के क्वेश्चन होते हैं ना, compound A turns on fusion with sodium carbonate and oxidize to form compound B. Compound B is then treated in aqueous medium, gives compound C, ऐसे वाले। तो ये क्वेश्चन इसके भी आ सकते हैं डीएनए। तो ये जो रिएक्शंस है बस इनको याद कर।
Chromite ore is fused with sodium carbonate and oxidized to form sodium chromate. And इसमें Fe2O3 CO2 ये हमारे प्रोडक्ट्स हैं। इतना वर्ड में लिखोगे? हम बनाना क्या चाह रहे थे? K2Cr2O7 बना गया? नहीं। अभी क्या बना है? Na2CrO4 अब Na2CrO4 को एसिडिक मीडियम में ले जाते हैं। Sodium chromate now turns into sodium dichromate. Sodium chromate now turns into sodium dichromate. हम्म? तू खुद बोलेगा, इंग्लिश आती है तुझे, देख। Chromite ore is fused with carbonate to give sodium chromate, बस। हाँ। नहीं नहीं, ओलियम में नहीं। बेंजोक्विनोन में होता है। डन यहाँ तक। याद करोगे ना ये सब साथ साथ कल का वाला करके आए हो याद या नहीं? नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं है इस मेहनत का। पहले भी दो बार पढ़ा चुका हूँ डीएनए, है ना? तो वो फिर से वही होगा। रिवाइज करना ज़्यादा ज़रूरी है कोर्स जल्दी भगाने की इससे, क्योंकि कोर्स जल्दी भगा के भी एंड में ज़ीरो हो जाएगा जब तुम सारा भूल गए हो। तो इस केस में तुम्हें आज ही कल वाला रिवाइज करना है, कल परसों वाला रिवाइज करना है, यही फॉलो करना है बस रूटीन। ठीक है, समझ आ रही है बात? मिटा दूँ इसे? नेक्स्ट। ऑलराइट, सोडियम क्रोमेट बना था, यस और नो? थर्ड सीरीज में थर्ड रिएक्शन है। सोडियम डाइक्रोमेट बन गया था, sodium dichromate. Now sodium dichromate converts into potassium dichromate. कैसे? केसीएल डाल दो तो sodium chromate on treatment with KCl gives potassium dichromate. बस
डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन।
इसको भी बैलेंस करना पड़ेगा।
बैलेंस क्या करना है, इसमें कुछ है ही नहीं। टू के सी एल लेगा तो टू के आ जाएगा, उसकी जगह के टू सी आर थ्री। हो गई रिएक्शन। क्या था पहला? पहला क्या था? क्रोमाइट ओर को Na2CO3 O2 डाला, बना sodium chromate. Na, Na2CrO क्या था? Na2Cr, CrO4, Na2CrO4, sodium chromate. Sodium chromate को एसिडिक मीडियम में डाला, सोडियम डाइक्रोमेट। सोडियम डाइक्रोमेट में KCl डाला, पोटेशियम डाइक्रोमेट। जो हमें चाहिए था वो मिल गया। ठीक है, इसके दो आयन्स हमने देखे, एक क्रोमेट था CrO4 two minus, एक था Cr2O7 two minus, yes और नो? इसके अंदर कुछ कुछ चीजें ठीक कर लो, ये स्ट्रक्चर बनाओ। इसके अंदर CrO4 two minus है, अगर ये वाला माइनस हटा दूँ तो यहाँ यहाँ लगा सकते हो। ठीक है, ये इसी तरीके से ये वाला टू माइनस हटा दूँ तो यहाँ ये डायग्राम सही कर दो, ये डबल बॉन्ड्स बना दो, यहाँ पे माइनस और यहाँ।
स्ट्रक्चर दे सकते हैं ना कि स्ट्रक्चर बनाओ क्रोमेट आयन का एक नंबर में। हाँ क्रोमेट आयन और डाइक्रोमेट। डाइक्रोमेट का कलर क्या है? ऑरेंज, और उसका क्रोमेट का उल्टा कर रहे हैं।
डाइक्रोमेट का येलो है।
हाँ, डाइक्रोमेट येलो और डाइक्रोमेट का ऑरेंज।
डाइक्रोमेट
क्या लिखा है? क्रोमेट का ऑरेंज।
सर डाइक्रोमेट
हम्म, यही है, ये ऑरेंज और ये येलो, इनके कलर्स, इनका कंपाउंड का स्ट्रक्चर
ये हटा देना
मिटा दें। अब दिमाग में, दिमाग में रिकलेक्ट करो ट्रांजिशन मेटल्स क्या कॉम्प्लेक्सेस क्यों बनाते हैं, transition metals, why are they act as good catalyst, ability to adopt multiple oxidation state. बस अभी रिकलेक्ट कर लो, फिर थोड़ा, थोड़ी देर तक और आगे चल जाएगा वो। यस, हो गया, डन।
एंगल भी लिखना भी
कौन सा?
वन ट्वेंटी सिक्स डिग्री वन
नहीं, हम्म, जब हम मेटल के साथ कंपाउंड बनाएँगे, कौन से मेटल के साथ? आयन यही रहेगा। हम्म। अच्छा नेक्स्ट, अब तुम्हें रिएक्शन कौन सी याद करनी है, बस अब समय आ गया याद करने का। ये रिएक्शन याद करनी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। C R two O seven two minus plus fourteen H plus plus six electron give two C R three plus plus seven H two. याद कर लो इसे अभी, करनी थी वो याद, पर ये वाली बैलेंसिंग के लिए करनी है, वो तो तीन करनी है, उसके बाद ये वाली करनी है चौथी। ये ऑक्सी, हाँ, K two C R two seven, ये हाफ आयन वाली याद करनी है, इंपॉर्टेंट है, उसको बैलेंस करने लगोगे टाइम लगेगा, अगर बैलेंस कर सकते हो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, बैलेंस करना है तो बैलेंस कर सकते हो लाइक this, तुम्हें याद है C R two O seven two minus give C R three plus. First step balance all except O and H. O और एच को छोड़ के बैलेंस करो तो यहाँ पे कितने ओ हैं, सेवन, तो यहाँ कितना आ गया सेवन एच टू।
Balance all except O N H. Balance O using H two O, तो कितने H two O? Balance O using H two, O H using H plus, तो यहाँ पे आ जाएँगे fourteen H. Balance charge using electron, fourteen plus twelve, twelve electron, twelve charge, यहाँ पे सिक्स, तो सिक्स इलेक्ट्रॉन ज्यादा की साइड, तो ये हमारी आ गई रिएक्शन इस तरीके। ऑर्डर वही रहेगा, balance all except O N H, balance O using H two O, balance H using H plus, balance charge using electron. ऐसे में तुम दूसरी वाली की भी बैलेंस खुद करके आओगे। इसके अंदर क्या तुम्हें याद रखना होगा, आयोडाइड को किसमें ऑक्सीडाइज करता है, आयोडीन। एच टू एस को किसमें करता है, sulphur. S N two plus को S N four plus, F E two plus को एफ ई थ्री प्लस। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं, एफ ई टू प्लस को एक नंबर से बढ़ाना है, एस एन को चार, दो नंबर से, तो S N two plus S N four plus में जाता है और F E two plus F E three. अब क्वेश्चन कैसे आएगा, क्वेश्चन आएगा complete the reaction C R two O seven two minus plus H two S, ये गिवन होगा ऐसे। ठीक है, अब तुम्हें एक रिएक्शन तो तुम या तो याद कर रहे हो या उसको भी वहीं पे बैलेंस कर रहे हो। ठीक है, तो एक रिएक्शन ये हो गई और दूसरी एच टू एस की रिएक्शन तुम बैलेंस करोगे ऐसी, balance all except O N H, balance O using H two and H using H plus, charge using electron. ठीक है, ये वाली रिएक्शन हो जाएगी बैलेंस इसकी और ये वाली इसकी, फिर मेक इलेक्ट्रॉन्स इक्वल। इसकी एक्चुअल में आएगी ये, इसकी आएगी थ्री इलेक्ट्रॉन, इसकी वैसे आएगी ये रिएक्शन एच टू एस को एस जाना है। ठीक है, balance all except O N H, balance, balance O using H two O है ही नहीं, balance H using H plus, तो यहाँ पे कितना आया होगा two H plus. Balance charge यहाँ पे टू है तो यहाँ पे टू इलेक्ट्रॉन आया होगा। ये रिएक्शन आई थी हमारी, ठीक है, ये वाली। और इधर कितने इलेक्ट्रॉन थे, छह, हमें इधर कितने हैं दो, इन दोनों को क्या करना है इक्वल। इक्वल कैसे करेंगे, दो को छह बना देंगे by multiplying it by three, और एल एच एस को एल एच एस में ऐड कर देंगे, आर एच एस को आर एच एस। कहाँ से ये क्वेश्चन गिवन होगा, इसकी तुझे अभी बैलेंस करके दिखाई, ये आ गई समझ, इसकी मैंने बैलेंस करी है अभी एच टू एस से एस, ये बैलेंस करें, फिर से करूँ बैलेंस, समझ आ गई। तो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन थे, यहाँ छह इलेक्ट्रॉन, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और इन दोनों को ऐड कर, फाइनल इक्वेशन इसके अंदर लिख देंगे। हाँ, पहले इसको अलग से बैलेंस किया, इसको अलग से बैलेंस किया, इलेक्ट्रॉन इक्वल करके ऐड कर, ठीक है। हाँ, तो तुम्हें फाइनल तो वही देना है, बैलेंस करके देना है, तो फाइनल तो तुम्हें सिर्फ रिएक्शन देनी है, तो तुम फिर ऐसे भी दो, ऐसे ही कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन। हाँ ठीक है, समझ आ गया। नेक्स्ट, तो हाँ ऐड करनी पड़ेगी, अभी दूसरी करके दिखाता हूँ। अब पोटेशियम परमैंगनेट लिखो, उसमें करके दिखाता हूँ, जल्दी से लिखो पोटेशियम परमैंगनेट।
वो ऐसे याद करनी थी, वो प्रिपरेशन में थी, बैलेंसिंग है। बैलेंसिंग में बस ये याद करना कि कौन किसमें ऑक्सीडाइज होता है, ये याद रखना। पोटेशियम परमैंगनेट लिखो, लिखा। इसको कैसे करना है, इसके अंदर हमने MnO2 को फ्यूज करना है विद KOH, उसमें था K2 potassium, उसमें था सोडियम कार्बोनेट, याद है उसमें भी कुछ ऐसे ही था। हमने यहाँ पे क्रोमाइट और लिया था, यहाँ पे सोडियम कार्बोनेट लिया था और उसमें O2 डाला था, याद है। इसमें भी यही किया है, मैंगनीज डाइऑक्साइड ली है, मैंगनीज डाइऑक्साइड, ये बन जाएगा मैंगनेट आयन। क्या बन जाएगा? फिर मैंगनेट को हम क्या करेंगे, एसिडिक मीडियम देंगे, वो बन जाएगा परमैंगनेट आयन। मैंगनेट को क्या देंगे हम, एसिडिक, उसमें भी यही था सेकंड स्टेप, एसिडिक किया था, डाइऑक्साइड, मैंगनीज डाइऑक्साइड। यहाँ तक ठीक है। हम्म,
डाइऑक्साइड के नीचे वाले में क्या लिखा है?
आ, किसमें, मैंगनेट,
ये देखो।
यस, लिख ली रिएक्शन, हाँ। ऑलराइट नेक्स्ट, इसके दो कंपाउंड बनाओ, manganate ion green in colour, permanganate purple in colour. वो कलर इन्वर्टेड है ना, डार्क मोड है ना, वाइट ब्लैक है तो ब्लैक वाइट है तो ग्रीन पर्पल है तो पर्पल ग्रीन। जल्दी करो।
यस <coughs> तीन डबल बॉन्ड है, इसमें दो डबल हो गया डन ठीक है। अच्छा एक लैब मेथड भी दे रखा है इसका। लैब मेथड है M N two plus plus S two O eight two minus gives M N O four minus plus S O four two इसको तुम इसको तुम याद करने की ज़रूरत नहीं है। लैब मेथड में तुम्हें बस ये याद रखना मैंगनीज का सॉल्ट लेना है और किसके साथ लेना है? S two O eight two minus याद नहीं करना, ठीक है? तो इसमें तुम्हें बैलेंस कर देना, ठीक है? बैलेंस कैसे करोगे? एम एन टू प्लस को M N O four minus क्योंकि परमैंगनेट को बना रहे हैं, और एस टू ओ एट जाएगा सल्फेट में, किसमें? सल्फेट। फिर इसको बैलेंस कर देंगे। बैलेंस करके देखें, आती है नहीं। तो शुरुआत करते हैं, तुम शुरू करो। अवर्स ध्यान दियो एम एन टू प्लस को क्या बनाना है हमें? Balance all except O N H O और एच को छोड़ के यहाँ पे मैंगनीज है, वो बैलेंस है। Balance O using H two O तो कितने एच टू आएँगे? फोर एच टू आएँगे। Four H two O plus M N two plus gives M N O four minus plus O H को बैलेंस करने के लिए एच प्लस कितने एच प्लस इलेक्ट्रॉन को बैलेंस करने। चार्ज यहाँ पे कितना है? टू यहाँ पे सेवन कितने आए इलेक्ट्रॉन? ज़्यादा की साइड पे पाँच इलेक्ट्रॉन। एक साइड बैलेंस हो गई। यहाँ तक क्लियर है? हाँ। आठ और एक eight plus eight minus one. दूसरी साइड तुम बैलेंस कर रहे हो? सल्फेट को इसको इसमें कन्वर्ट करो। दूसरी साइड को बैलेंस करो कम ऑन
ये वाली बैलेंसिंग
ये तो मैं बता रहा हूँ कि इसको याद करने की बजाय कुछ आ सकती है कंप्लीट द रिएक्शन भी आ सकती है।
ये सिर्फ याद
हम्म।
बैलेंस भी रिएक्शन
मतलब ये प्रिपरेशन की रिएक्शन है। पोटेशियम परमैंगनेट चल रहा है। के एम एन ओ फोर पहले पोटेशियम दो ही कंपाउंड है, एक पोटेशियम डाइक्रोमेट चल रहा था और पोटेशियम परमैंगनेट चल रहा है, अभी तुमने प्रिपरेशन लिखी है। क्या छोड़ दें? कर दी balance S two O eight याद नहीं इजी है देखो, इतना डिफ़िकल्ट नहीं है। S O four two minus balance all except O and H O और एच को छोड़ के सल्फ़र है टू कर दिया। Balance O using H two O आठ और आठ बैलेंस है। बैलेंस एच यूजिंग एच है ही नहीं। बैलेंस चार्ज यूजिंग इलेक्ट्रॉन यहाँ माइनस टू है, यहाँ पे माइनस फोर दो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा की साइड इधर।
Left side
अब इधर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इधर पाँच इलेक्ट्रॉन है तो इसको दो से मल्टीप्लाई इसको पाँच से मल्टीप्लाई और दोनों को ऐड करेंगे। एलएचएस को एलएचएस में ऐड करेंगे आरएचएस को आरएचएस फाइनल इक्वेशन आएगी। देखो, ये हो गई eight H two O right plus two M N two plus
five
gives two M N O four minus plus sixteen H plus ठीक है, इसको फाइव से मल्टीप्लाई करें तो क्या है? Five S two O eight two minus gives ten S O four two minus इसको फाइव से मल्टीप्लाई इसको टू से। बोलो, हर्ष अब बताओ क्या डाउट है। यहाँ दो इलेक्ट्रॉन थे, यहाँ पाँच, इसको दो से मल्टीप्लाई किया, इसको पाँच से। अब एल एच एस को एल एच एस में ऐड किया, ये ऐड हुआ इसके साथ, हो गया? तो आया क्या ये? Five S two O eight आ गया, two M N two plus आ गया, एट एच टू आ गया, और आर एच एस में two M N O four minus आ गया, और सिक्सटीन एच प्लस आ गया, और ten S O four two minus आ गया। बैलेंस हो गई इक्वेशन समझ आई? ये देखने में डरावनी लग रही है, पर इसको करना आसान है। ये ऐसा लग रहा है कि ये सर ने क्या क्या लिख दिया। तुम्हें बस करने वही स्टेप्स हैं। और ये स्टेप ना तीन चार टॉपिक में इसकी बैलेंसिंग में भी आएगा आगे, ये वाली। ये सारी रिएक्शंस इसी तरीके से बैलेंस होगी। ये सब रटने थोड़ी बैठोगे। तुम्हें क्या करना होगा? इनको बस बैलेंस करना है। हाँ बोलो। क्या चीज़? कोई बात नहीं, हो गया डन। अच्छा एक बेसिक ही करके दिखा दूँ और रिएक्शन बता दूँ कौन कौन सी लर्न करनी है। तुम एक साइड को लर्न करके जा सकते हो। कौन सी एम एन ओ फोर तो आएगा ही या सी आर टू सेवन तो आएगा ही। तो अगर तुम्हें आधा काम, आधी बैलेंसिंग कम करनी है तो आधी तुम लर्न करके जा सकते हो। तो तुम्हें कौन कौन सी लर्न करनी है? एक तो ये ये वाली लर्न करनी है। ये लिख लो फॉर एसिडिक मीडियम तुम्हें ये याद रखनी है। और बेसिक में इससे बनेगी, बेसिक में। अच्छा देखो बेसिक में बैलेंस कैसे करते हैं।
सपोज़ तुमने कोई रिएक्शन बैलेंस कर ली है एसिडिक में, वो कुछ ऐसी दिखती है, ये एसिडिक मीडियम में बैलेंस्ड है। अब हमें इसको किसमें बैलेंस करना है? बेसिक में। बेसिक मीडियम में तुमने एसिडिक में वैसे ही बैलेंस करना है जैसे अभी हमने सीखा। बेसिक में करने के लिए जितने H plus हैं उतने OH माइनस दोनों साइड ऐड कर दो। तो कितने H plus हैं? चार। तो चार OH माइनस इधर ऐड कर दो और चार OH माइनस, तो ये हो गया चार H टू O बन गए। ये कितने बन गए? चार एच और दो एच टू ओ से चार एच टू काट दो, कितने बच गए? तो ये बेसिक में बैलेंस हो गई। कोई भी चीज़ एसिडिक में बैलेंस कर दो पूरी की पूरी, दोनों साइड ऐड भी कर लो, एंड में जाके जितने H plus हैं उतने OH माइनस दोनों साइड ऐड करो, ठीक है। जहाँ पे तुमने H plus के साथ OH माइनस ऐड किया वहाँ पे तो वाटर बन जाएगा और वो दूसरी साइड के वाटर से कट जाएगा। फाइनल इक्वेशन, ये बेसिक मीडियम की याद भी कर लो साथ ही। बेसिक में अगर आएगा तो रिएक्शन हमारी M N O four minus plus two H two O plus three electrons gives M N O two plus four. हाँ,
जो भी रिएक्शन सीखेगा वो है।
पोटेशियम डाइक्रोमेट के बाद पोटेशियम डाइक्रोमेट की ऑक्सीडाइजिंग नेचर था, फिर पोटेशियम परमैंगनेट शुरू हुआ, प्रिपरेशन करी उसकी, उसके दो कंपाउंड बनाए मैंगनेट परमैंगनेट, फिर उसकी ऑक्सीडेशन की रिएक्शन कर रहे हैं हम। एंड में समझ लियो, ठीक है। यहाँ तक नोट कर लिया सबने, ठीक है। तो अब ये बैलेंसिंग वाला पार्ट खत्म, लास्ट f block बचा। ये चैप्टर सबसे डिफिकल्ट चैप्टर है, बस इसलिए परेशान कर रहा है तुम्हें। अगर मैं तुम्हें अभी अमीन्स करा रहा होता, कार्बोक्सिलिक ऐसे करा रहा होता, तो ऐसी शक्लें थोड़ी होती तुम्हारी। तो तुम ये सोचो बस ये सबसे सबसे डिफिकल्ट वाला चैप्टर तुम निपटा रहे हो, ठीक है। समझ में आ गई बात? डरो मत। बायोमोलिक्यूल भी बहुत इंटरेस्टिंग है, रिलेटेबल है अपना, मतलब क्या मैथ्स वाले क्या तुम ये कर रहे हो, इससे तो बेटर ही है वो चैप्टर।
ये बेटर है बैलेंसिंग।
बेटर है प्रोटीन क्या है? नहीं
चलो लैंथेनॉइड्स एक्टिनॉइड्स बस खत्म करते हैं और थोड़ी आधा घंटा क्लास बढ़ा लेते हैं, कोऑर्डिनेशन भी करते हैं। चलो लैंथेनॉइड्स जल्दी करो। यस, बस ये खत्म करो इसको आज। लैंथेनॉइड्स, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन हम कर चुके हैं, वही चीज़ है। लैंथेनॉइड्स फोर एफ़ सीरीज़ को बोला जाता है, फाइव एफ़ को एक्टिनॉइड्स बोला जाता है, ठीक है? तो दो सीरीज़ हैं f block की जिनको पीरियोडिक टेबल से हमने कहा रखा है? बाहर, नीचे रखा है। एक फोर एफ़ की सीरीज़ है और एक फाइव एफ़ की सीरीज़। इसके क्वेश्चन सीधे हैं, टेढ़े नहीं हैं। तो ये बस जो लिखवा रहा हूँ बस उतना ही याद करना है, ये बहुत लिमिटेड पार्ट है। तो ऊपर वालों को बोलते हैं लैंथेनॉइड्स और नीचे वालों को बोलते हैं लैंथेनॉइड्स में कॉन्ट्रैक्शन होती है क्योंकि फोर एफ़ बढ़ने से शील्डिंग पुअर होती है। शील्डिंग पुअर होने से इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जाता है और साइज़ रेगुलरली क्या होता है, डिक्रीज। इसे क्या बोलते हैं, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। ये वही चीज है, ये d ब्लॉक में भी आता था, पर d ब्लॉक में कौन सी सीरीज़ पे इफ़ेक्ट पड़ता था, फ़र्स्ट, सेकंड या थर्ड? थर्ड, फाइव डी के ऊपर इफ़ेक्ट पड़ता था क्योंकि फोर एफ़ फाइव डी से पहले बढ़ता है। रिमेंबर that. तो लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन दोबारा इसमें देखने को मिलता है और इसमें भी हमने देखा है, इसकी वजह से वही जिंक्रोनियम हैफ्नियम वाली केस बोल रहा हूँ। अब तुम्हें इसमें याद बस ये करना है कि कौन कौन से एफ़ जीरो है, कौन से एफ सेवन और कौन से एफ फोर्टीन। तो तुम्हें याद करना है कि जैसे हमने किया था D zero, D five, D ten, वो ज्यादा स्टेबल होते थे। यहाँ पे भी कौन से ज्यादा स्टेबल होंगे, एफ जीरो, एफ सेवन और एफ फोर्टीन। एफ जीरो में आता है हमारा L A lanthanum three plus, कौन सा आता है, लैंथेनम थ्री प्लस, और हमारा आता है सीरियम फोर प्लस, ठीक है। अच्छा, और एफ सेवन में कौन कौन आता है, एफ सेवन में हमारा आता है यहाँ से यूरोपियम टू प्लस, ठीक है, और गैडोलो gadolinium G D three plus और टर्बियम फोर प्लस टीबी।
चैप्टर कितने मार्क्स
लेकिन इसकी रीजनिंग तो
चलिए है कितने मार्क्स का?
अच्छा, कौन कौन से एफ जीरो है, कौन सा एफ सेवन है, कौन सा एफ फोर्टीन है, बस याद करना है, है? <laughs> कोई बात नहीं, नहीं आएगा, कुछ नहीं होता, टेंशन मत लो, दिल हिम्मत रखो। अच्छा देखो, F zero, F seven, F F fourteen, चलो चलो खत्म करो बस। वाइटर्बियम टू प्लस और लास्ट ल्यूटेशियम थ्री प्लस। ये वो आयंस हैं जो F zero, F seven, F fourteen में कहीं पे यूज करने की हमें हेल्प चाहिए होगी तो हम ये बोलेंगे, जैसे ये ऑक्सीडाइजिंग क्यों है, ये रिड्यूसिंग क्यों है, तुम्हें बस याद रखना होगा। जैसे अगर कोई पूछ ले लैंथेनम टू प्लस रिड्यूसिंग क्यों है, तो तुम बोलोगे लैंथेनम थ्री प्लस में चला जाता है, उसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाती है, एफ जीरो, ठीक है। अगर कोई बोले गैडोलिनियम या फिर हम बोले यूरोपियम थ्री प्लस ऑक्सीडाइजिंग क्यों है? तो खुद रिड्यूस हो जाता होगा टू में, क्योंकि टू में क्या आ जाता है वो? एफ़ सेवन तो इसलिए वो दूसरे को क्या करेगा? रिड्यूस तो बस ये आयंस याद करने, इससे बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे। जल्दी से लिख लिया ये F zero F seven F fourteen मिटा दूँ? वो लैंथेनम इनकी टू और थ्री भी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स होती हैं तो उसमें भी जा सकता है। मिटा दूँ? कल सुबह दस से बारह आओगे? दस से बारह। बायोमोलिक्यूल्स और कोऑर्डिनेशन करना है। हाँ। चलो जल्दी करो, ये कंप्लीट करो। बस ये खत्म कर लो। छोटे से थोड़ा सा लिख ले, क्या पता इसी से क्वेश्चन आ जाए। आगे का। जल्दी नेक्स्ट अच्छा सुनो मेरी बात। लैंथेनम और लैंथेनॉइड्स का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू और प्लस थ्री है यूजुअली तो यूजुअली वो प्लस टू या प्लस थ्री में मेजर रहते हैं। तो ये उसकी कुछ रिएक्शंस हैं। देखो कभी कभी वो, देखो एल एन और यूजुअली थ्री प्लस दिखा रहे हैं। लैंथेनॉइड्स यूजुअली क्या दिखा रहे हैं? थ्री प्लस ऑक्सीजन क्या होता है? टू माइनस क्रॉस मल्टीप्लाई करके कंपाउंड क्या बना? L N two O three अच्छा sulphur L N again three plus sulphur का two minus valency cross multiply करो, क्या बना? L N two S three तो सल्फ़र के साथ क्या बना रहे हैं? ऑक्साइड के साथ क्या बना रहे हैं? ये, अगर तुम्हें इसमें कंफ्यूजन हुई तो एल्यूमिनियम समझ लो इसे। क्या समझ लो? एल्यूमिनियम ऑक्सीजन के साथ क्या बनाता है? A L two O three sulphur के साथ A L two S three अच्छा एल एन की भी थ्री प्लस है और नाइट्रोजन की भी थ्री माइनस कंपाउंड क्या बनेगा? एल एन एन आई फ़ोन करता हूँ मम्मी लाउड स्पीकर पे। यूट्यूब रिकॉर्डिंग लाइव चल next L N L N O H L N three plus O H minus one compound क्या बनेगा? एल एन ओ एच जल्दी से ये बना दो टेबल लैंथेनॉइड्स कैसे रिएक्ट करते हैं? उनका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री है तो वो कैसे रिएक्ट करते हैं उसके बारे में हमने
आधी चीज़ें तो आपको ही पता है अपने घर पे रह
जल्दी जल्दी जल्दी।
और बाकी आधी चीज़ें हमें नहीं पता।
ये बनाओ फ्लो चार्ट खत्म कर दूँ, बंद कर दूँ फिर, छोड़ दूँ? बताओ।
लक्ष्य काम में खड़ा हो, चला जाओ। तेरे से समझ तो आ नहीं रहा आगे। हाँ हाँ।
अरे मैं पूछ रहा हूँ कौन से वाला?
चलो जिस अच्छा देखो लैंथेनॉइड्स दो मेटल की तरह बिहेव करते हैं, एक एल्यूमिनियम की तरह बिहेव करते हैं और दूसरा कैल्शियम। हाँ बोलो। Metal plus acid give salt plus hydrogen, तो सॉल्ट बनाएगा और हाइड्रोजन गैस। अच्छा देखो, ये सब समझो लैंथेनॉइड्स की दो प्रॉपर्टीज हैं। लैंथेनॉइड्स जो है एल एन, ठीक है, एल एन के एलिमेंट्स हमारे एक तो एल्यूमिनियम की तरह बिहेव करते हैं क्योंकि उसकी भी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट और इसकी भी प्लस थ्री, और दूसरा लैंथेनॉइड्स बिहेव लाइक कैल्शियम क्योंकि इनकी first and second ionization resembles that of calcium, यानी पहला और दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालने में जितनी एनर्जी लगती है वो कैल्शियम की भी ऑलमोस्ट उतनी लगती है, तो इन दोनों की रिएक्टिविटी क्या हो जाती है, सेम। तो lanthanoids behave as calcium because their first and second ionization enthalpy is similar to that of calcium. ये वाली बात क्लियर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट एक यहाँ पे एक कंपाउंड अलॉय का नाम लिखो, मिश मेटल। तुम्हें ब्रॉन्ज और वो याद है, ब्रास, और अलॉयज क्या होते हैं, सॉलिड होमोजेनियस मिक्स सॉल्यूशंस, याद है ये वाली बात। अच्छा, मिश मेटल एक अलॉय है और मिश मेटल किसका बना है, 95% कोई लैंथेनॉइड का मेटल लिया जाता है, फोर एफ का मेटल लिया जाता है, कितना परसेंट, 95, और 5% आयरन और कुछ ट्रेसेस किसी भी एलिमेंट के। मिश मेटल 95% लैंथेनॉइड, 5% आयरन और 95%, uh, lanthanide metal, 5% iron and traces sulphur, calcium और कार्बन के। तो इसका यूज किया है, इसको बुलेट्स और शेल्स और फ्लिंट्स यानी गोलियाँ बनाने के काम आ रहा है, ठीक है। तो ये याद रखना, uh, it is used in making bullets. कौन सा मेटल, मिश मेटल, याद रखेंगे। Next, M I S H alright, lanthanoids की दो ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू और प्लस थ्री कॉमन थी। अब आते हैं लास्ट एक्टिनॉइड्स पे। एक्टिनॉइड्स फाइव एफ सीरीज है, है ना। सुनो मेरी बात, फाइव एफ सीरीज को बोलते हैं एक्टिनॉइड्स, ठीक है।
हाँ। लैंथेनॉइड का कोई एक मेटल याद करना। 95% परसेंट याद करना। लैंथेनॉइड मेटल अच्छा एक क्वेश्चन याद रखना, इसके अंदर भी अगेन गिवन है F zero F seven F fourteen वो उसके एलिमेंट्स नहीं गिवन रेडियो एक्टिव होते हैं। एक्टिनॉइड्स के मेटल ज़्यादातर रेडियो एक्टिव है तो इसीलिए वो ज़्यादा देर तक रुकते ही नहीं। तो इनकी ज़्यादा केमिस्ट्री हम पढ़ ही नहीं पाए, इसलिए तुम्हारे को दे नहीं पाए तो तुम खुश हो जाओ, ठीक है? तो तो अच्छा नेक्स्ट आयनिक साइज़ ये क्वेश्चन आता है वेरी इंपॉर्टेंट अगर एक्टिनॉइड से क्वेश्चन आएगा तो ये आएगा actinoid contraction is greater than lanthanoid contraction why actinoid contraction is greater than lanthanoid contraction why लिख लो question lanthanoid contraction is greater than actinoid नहीं actinoid is greater than lanthanoid तो हम बोलेंगे तुम्हें याद है लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन किस वजह से होता था? Shielding poor shielding by four F तो एक्टिनॉइड किसकी होगा? Due to poor shielding by तो हम बोलेंगे साइज़ बड़ा होता है ना शील्डिंग पुअर होती है। तो फाइव एफ़ की शील्डिंग फोर एफ़ से भी कम है। फाइव एफ़ की शील्डिंग फोर एफ़ से भी कम है पुअरर है। पुअर नहीं पुअरर नालायक से भी ज़्यादा नालायक। कौन? फाइव एफ़ तो इस वजह से लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन किसमें आती है? Actinoid because shielding of five F is poorer than four F clear है ये पॉइंट फोर एफ़ की पुअर शील्डिंग की वजह से न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता था अट्रैक्शन बढ़ जाती थी कॉन्ट्रैक्शन होता था। तो एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन से ज़्यादा क्यों है? तो इसका रीजन है because poor shielding four F में फाइव एफ़ की शील्डिंग उससे भी पुअर है फोर एफ़ से। हाँ।
तो फिर तो फिर साइज़ ही घटी हुआ है।
हाँ इस फाइव एफ़ का साइज़ छोटा होगा। सिमिलर साइजेस में आ जाएगा। कॉन्ट्रैक्शन ज़्यादा होता है। जितना साइज़ लैंथेनॉइड में कम होता है, उतना फाइव एफ़ में उससे ज़्यादा कम होता है। जब वो अक्रॉस द पीरियड जा रहे हैं हम डाउन द ग्रुप में। एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन फाइव एफ़ की वजह से होता है और फाइव एफ़ की शील्डिंग और ज़्यादा पुअर है। तो क्योंकि जैसे साइज़ बड़ा होता जाता है तो रिपल्शन बाहर वाले को कम हो जाती है क्योंकि साइज़ के बीच में गैप्स आ जाते हैं। एस की सबसे अच्छी शील्डिंग होती थी पी उससे थोड़ा बड़ा होता था गैप्स होते थे तो कम होती थी। जैसे साइज़ बढ़ता था तो शील्डिंग पुअरर होती है।
अच्छा तुम एक बात बताओ, लैंथेनॉइड सिर्फ़ दो ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा दिखाते थे, एक प्लस टू और एक, ठीक है, एक्टिनॉइड्स बहुत सारी ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाते हैं, ये क्वेश्चन आता है। डिफरेंस बिटवीन लैंथेनॉइड एक्टिनॉइड भी आ सकता है, पर अगर तुम ये समझो लैंथेनॉइड दो ही ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा दिखाते थे, एक प्लस टू और एक प्लस थ्री। ये ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट क्यों दिखाते हैं? तो इसका रीजन ये है क्योंकि एक सेकंड रुको, कहाँ पे लिखा है ये? इसका रीजन ये है कि इनकी एनर्जी लेवल सिमिलर होते हैं। तो एनर्जी लेवल सिमिलर होते हैं, यानी फोर फाइव एफ़ के आसपास वाले एस और पी की एनर्जी सिमिलर होती है। कहाँ नहीं नहीं है।
सर इन the book में भी नहीं है। है भाई।
हाँ ये रहा। ये क्वेश्चन भी आता है। तो एक क्वेश्चन ये आता है why actinoid contraction is greater than lanthanoid contraction और दूसरा आता है why actinoid show large number of यही तीन क्वेश्चन है। अगर तुम अपना फोकस कर लो ना दो तीन मिनट तो ये क्वेश्चन में से ही आते हैं एक्टिनॉइड्स में, और उससे बाहर आते ही नहीं। तो फोकस करो बस। Why actinoids show greater range of oxidation state तो इसका आंसर सिंपल ये है कि 5f के आसपास 6d और 7s की एनर्जी इससे सिमिलर होती है। तो एक्साइटेशन ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि और ऑर्बिटल्स तुमने देखा था जैसे कोऑर्डिनेशन में किया है कि एक से दूसरे में जंप करते हैं, है ना? तो इलेक्ट्रॉन्स जंप करना इजी होता है क्योंकि इनकी एनर्जी लेवल्स पास पास होते हैं।
क्वेश्चन
Why actinoid show greater number of oxidation states तो इसका आंसर है because of similar energy of 5f 6d और 7s greater greater number of oxidation states. लिख लिया। एक्टिनॉइड्स की भी सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट दिखने वाली प्लस थ्री है, जैसे लैंथेनॉइड की भी प्लस थ्री थी, इसकी भी प्लस थ्री सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। उसकी प्लस टू और प्लस थ्री थी, उसमें भी प्लस थ्री ज़्यादा था, इसमें भी प्लस थ्री ज़्यादा है। इसमें बहुत सारे होते हैं, अभी यही रीजन क्वेश्चन था ना। ठीक है, ये देखिए, ये सारे हैं, ये एक्टिनॉइड्स के। नहीं है, प्लस टू नहीं है। ठीक है, बिटा दे,
सर ये N P N C P A
तू अलग से आई हो, तुझे अलग से पढ़ा दूँ। अच्छा नेक्स्ट हाँ हाँ। जैसे जैसे तुझे जैसे तुझे पी ब्लॉक पढ़ाया था ना जेई के लिए, वैसे। अच्छा। चलो चलो नेक्स्ट हाँ। किया? कहाँ लिखा है? मुझे कुछ नहीं दिख रहा।
ये एलिमेंट्स के नाम है, पैलेडियम, यूरेनियम, नेपट्यून, एनपी से पता नहीं क्या। अच्छा खत्म हो गया चैप्टर, ठीक है। एजीबीआर को ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में यूज करते हैं, निकल को हाइड्रोजनेशन में यूज करते हैं, और वी टू ओ फाइव को एसओटी के प्रोसेस में यूज करते हैं। ये सब चीजें हाबर प्रोसेस में अमोनिया के प्रोडक्शन में आयरन को यूज करते हैं। आएगा नहीं यूजुअली, पर आ गया तो बस याद रखना, आयरन इन हाबर प्रोसेस और V two O five and S O two. जब सब कुछ हो जाए तो ये सब याद करना, ठीक है। अच्छा अब एक बार सुन लो मेरी बात, अब मेरी बात सुनो, तुम्हारे पास अभी जो समय है उसको ऑर्गेनिक में लगाओ। ये दो तीन दिन ऑर्गेनिक कंप्लीट हो जानी चाहिए, मतलब कल रात तक ऑर्गेनिक की सारी प्रिपरेशन प्रॉपर्टीज कंप्लीट हो जानी चाहिए, क्योंकि फिजिकल एंड में भी किया जा सकता है, you know that, है ना। तो तुम फिजिकल केमिस्ट्री तो तुम एज अ रिफ्रेशर यूज करो अपने माइंड में। जब तुम ऑर्गेनिक में, तुम ऑर्गेनिक में ज़्यादा लर्न कर लिया और अब लर्न और नहीं हो रहा तो बीच में न्यूमेरिकल्स उठा लो, ऐसे करो, ठीक है। और ऑर्गेनिक अगर कल तक हो जाएगी तो फिर हम क्वेश्चंस उसके वो वाले कर पाएँगे, सीधा कन्वर्जन्स, रीजनिंग्स। और तो कल सुबह सुनो मेरी बात, अब मुझे।